राजस्थान में सात सीटों पर उपचुनाव के लिए राजनीतिक दलों के द्वारा कमर कस ली गई है। सातों ही विधानसभा सीटों पर तेरह नवंबर को मतदान होगा। इसको लेकर भारतीय आदिवासी पार्टी के द्वारा सलमपुर और चौरासी दो सीटों के ऊपर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने भी सात में से छह सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। केवल चौरासी सीट ऐसी है जहां पर अभी तक उम्मीदवार घोषित नहीं किया गया है। कांग्रेस की तरफ से अभी तक जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक एक भी उम्मीदवार की घोषणा नहीं की गई है। बताया ये जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के बीच में गठबंधन होगा और इसको लेकर दो सीटों पर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के द्वारा मांग की जा रही है। एक सीट खींवसर है जो कि हनुमान Beniwal की परंपरागत सीट है। यहाँ पर हनुमान Beniwal अपने परिवार से या अपने दल से किसी व्यक्ति को टिकट देकर मैदान में उतार सकते हैं। तो दूसरी तरफ उन्होंने एक और सीट देवली उनियारा या फिर झुंझुनू से भी टिकट की दावेदारी जताई है। अभी तक ये कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी और कांग्रेस के बीच में राष्ट्रीय लेवल पर गठबंधन है। हनुमान Beniwal एकमात्र राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सांसद हैं और क्योंकि कांग्रेस पार्टी को राष्ट्रीय लेवल पर जितने भी विपक्षी दल हैं उनके सांसदों की आवश्यकता है, तो कांग्रेस पार्टी किसी भी तरह से राजस्थान में निर्णय लेने की स्थिति में नहीं है। वैसे भी ये बात साफ है कि चाहे कांग्रेस पार्टी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, दोनों के ही द्वारा जो बड़े फैसले किए जाते हैं वो दिल्ली दरबार से किए जाते हैं। ऐसे में अगर पीसीसी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा कोई बात बोलते भी हैं तो उसका महत्व बहुत ज्यादा नहीं होता है। असल बात यह है कि कांग्रेस की तरफ से भी गोविंद सिंह डोटासरा को अपने आलाकमान से पूछना होगा कि एक सीट राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को देनी है या दो देनी है या देनी ही नहीं है। आपने देखा होगा कि अभी तक जिस तरह के वीडियो सामने आ रहे हैं उससे साफ है कि कांग्रेस का जो मूल कार्यकर्ता है, जो काम करने वाले लोग हैं, वो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को एक भी सीट देने के मूड में नहीं है। लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा हनुमान Beniwal के तीखे बयानों के बाद भी बयान देने से बच रहे हैं। कारण यह है कि गोविंद सिंह डोटासरा न तो गठबंधन करने के लिए अधिकृत हैं और न ही गठबंधन तोड़ने की स्थिति में हैं। ऐसे में गोविंद सिंह डोटासरा नहीं चाहते हैं कि उनका एक बयान राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हनुमान Beniwal को नाराज करे, क्योंकि कांग्रेस की आज की तारीख में राजस्थान में स्थिति यह है कि सलमपुर और चौरासी, इसके अलावा खींवसर, ये तीन सीट ऐसी है सात में से जहां पर कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार जीतने की स्थिति में बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन क्योंकि डूंगरपुर बांसवाड़ा से राजकुमार रोत सांसद हैं जो भारत आदिवासी पार्टी के हैं, और नागौर से हनुमान Beniwal सांसद हैं जो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हैं, और दोनों का ही इंडिया अलायंस के साथ गठबंधन है। यदि गोविंद सिंह डोटासरा के बयानों की वजह से हनुमान Beniwal और राजकुमार रोत कांग्रेस पार्टी के साथ इंडिया अलायंस से अलग हो जाते हैं तो राष्ट्रीय लेवल पर कांग्रेस पार्टी कमजोर होती है। इसी को ध्यान में रखते हुए गोविंद सिंह डोटासरा किसी भी तरह से भारत आदिवासी पार्टी और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी दोनों ही पार्टियों के खिलाफ बयान देने से लगातार बच रहे हैं। दूसरी तरफ हनुमान Beniwal पंद्रह बीस दिन से लगातार आक्रामक हैं। वो लगातार ये कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के साथ उनका अलायंस हो सकता है, लेकिन दो सीटों की वो मांग करते हैं, क्योंकि राजस्थान में जिन सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ा था वहां पर बड़े पैमाने पर उनको वोट मिला था। ये बात दूसरी है कि हनुमान Beniwal खुद केवल खींवसर से विधानसभा का चुनाव जीते थे और वो भी बमुश्किल दो हजार उनसठ वोटों से। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी ये भी जानती है कि हनुमान Beniwal की ताकत क्या है और हनुमान Beniwal की कमजोरी क्या है, लेकिन इसके बावजूद भी हनुमान Beniwal चाहते हैं कि राजस्थान की सात विधानसभा के उपचुनाव में से दो सीटें उनको मिलनी चाहिए। कांग्रेस पार्टी दो सीटें देगी नहीं, केवल एक सीट पर अलायंस कर सकती है और वो है खींवसर। इसके साथ ही जैसा कि भारत आदिवासी पार्टी के द्वारा दो सीटों के ऊपर अपने उम्मीदवार उतारे जा चुके हैं, अब कांग्रेस के पास विकल्प केवल एक ही है कि सलमपुर और चौरासी दोनों ही सीटों पर भारत आदिवासी पार्टी के साथ अलायंस करे और दोनों ही सीटें भारत आदिवासी पार्टी के लिए छोड़ दें। इसके अलावा दौसा विधानसभा सीट की बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किरोड़ी लाल मीणा के भाई जगमोहन मीणा को टिकट दिया गया है। लगातार चर्चा सोशल मीडिया पर चल रही थी कि किरोड़ी लाल मीणा के द्वारा जो कृषि मंत्री पद से इस्तीफा दिया गया है और उसके बाद लगातार राजस्थान की सरकार के ऊपर हमलावर थे, उससे कहीं न कहीं जगमोहन मीणा को टिकट दिलाने के भी प्रयास के रूप में देखा जा रहा था। हालांकि ये बात सही है कि डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के भतीजे राजेंद्र मीणा आज की तारीख में महुआ से विधायक हैं। इसके अलावा उनकी पत्नी गोलमा देवी भी पूर्व में विधायक रह चुकी हैं। अब किरोड़ी लाल मीणा के भाई जगमोहन मीणा को दौसा से टिकट मिला है तो कांग्रेस पार्टी इस मामले को लेकर परिवारवाद की बात कह रही है। कांग्रेस के द्वारा और कांग्रेस के समर्थकों के द्वारा जगमोहन मीणा को टिकट देने की घोषणा हुई है, तब से किरोड़ी लाल मीणा के ऊपर और भारतीय जनता पार्टी के ऊपर आक्रमण किया जा रहा है। ये बात सही है कि दौसा में किरोड़ी लाल मीणा और उनका परिवार ही कांग्रेस पार्टी को टक्कर दे सकता था। इसके अलावा कोई ऐसा उम्मीदवार दिखाई नहीं दे रहा है जो कांग्रेस से मुकाबला कर सके, क्योंकि दौसा विधानसभा सीट की बात की जाए तो यहाँ पर गुर्जर, मीणा और ब्राह्मण मतदाताओं का बड़ा बाहुल्य है। इन तीनों ही कम्युनिटी के द्वारा यहाँ पर जीत और हार तय की जाती है। सचिन पायलट आज की तारीख में कांग्रेस के सबसे बड़े नेता हैं। इसके साथ ही सचिन पायलट के ही करीबी विधायक जो कि अब सांसद बन चुके हैं मुरारी लाल मीणा, उनका भी इस क्षेत्र में बड़ा दखल है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी में सचिन पायलट और मुरारी लाल मीणा दोनों मिलकर ही तय करेंगे कि किस व्यक्ति को टिकट दिया जाना है। चर्चा तो सोशल मीडिया पर यह चल रही है कि मुरारी लाल मीणा अपनी पत्नी या अपनी बेटी को टिकट दिलाने के मूड में है, लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी के ही नरेश मीणा दौसा और देवली उनियारा से टिकट मांग रहे हैं। अब इस मामले को ज्यादा हवा इसलिए मिली क्योंकि कांग्रेस पार्टी के प्रहलाद गुंजल के द्वारा खुले रूप से ये कहा गया कि नरेश मीणा को टिकट दिया जाना चाहिए, उनको चुनाव लड़ाया जाना चाहिए। इससे पहले आपको पता होगा कि प्रहलाद गुंजल को कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया था, लेकिन वो चुनाव हार गए थे।
दौसा सीट पर वैसे तो भारतीय जनता पार्टी में किसी तरह की बगावत दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन ये बात तय है कि जसकौर मीणा अपनी बेटी के लिए टिकट मांग रही थी। इसके अलावा कुछ ब्राह्मण उम्मीदवार भी टिकट मांग रहे थे। तो अंदर खाने किरोड़ी लाल मीणा के भाई जगमोहन मीणा को नुकसान पहुंचाने के लिए, उनको हराने के लिए भाजपा के ही कुछ कार्यकर्ता अपनी जिद पर अड़े हुए हैं और वो चाहते हैं कि जगमोहन मीणा यहाँ से चुनाव हार जाएं ताकि किरोड़ी लाल मीणा का राजनीतिक करियर पर धब्बा लग जाए। जब तक कांग्रेस पार्टी की तरफ से कोई मजबूत उम्मीदवार दौसा में नहीं उतारा जाएगा, तब तक किरोड़ी लाल मीणा के भाई जगमोहन मीणा को हराना लगभग असंभव है। देवली उनियारा सीट की बात की जाए तो अभी तक कांग्रेस पार्टी ने टिकट की घोषणा नहीं की है। बीजेपी के द्वारा राजेंद्र गुर्जर को टिकट दिया गया है। उससे पहले कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के बेटे विजय बैंसला को 2023 के दिसंबर वाले चुनाव में टिकट दिया गया था, लेकिन वो चुनाव हार गए थे। हरीश मीणा कांग्रेस के उम्मीदवार थे, वो जीत गए थे। हरीश मीणा के सांसद बनने के कारण ये सीट खाली हुई थी। हरीश मीणा और सचिन पायलट दोनों मिलकर ही यहाँ पर कांग्रेस का अब उम्मीदवार तय करेंगे। राजेंद्र गुर्जर को टिकट दिए जाने के कारण ये बात तय हो गई है कि विजय बैंसला भारतीय जनता पार्टी को उस तरह से तन मन धन से साथ नहीं देंगे जैसे देना चाहिए। तो यहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी के लिए राह आसान नहीं है, खास तौर से इसलिए भी नहीं है क्योंकि राजस्थान की सरकार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी दिखाई दे रही है। भले ही सरकार को 10-11 महीने हुए हों, लेकिन कामकाज के तरीके और मुख्यमंत्री का कमजोर चेहरा, मंत्रियों के पास काम नहीं होना, विधायकों के काम नहीं होना, कार्यकर्ताओं का काम नहीं होना। झुंझुनू की सीट पर पहले भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बबलू चौधरी को टिकट दिया गया था, लेकिन इस बार राजेंद्र भामू को टिकट दिया गया है। जैसे ही राजेंद्र भामू को टिकट मिला है, वैसे ही भाजपा के पुराने उम्मीदवार बबलू चौधरी के द्वारा बगावत कर दी गई है। उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि वो चुनाव लड़ेंगे, जनता के कहने पर चुनाव लड़ेंगे। तो यहाँ पर भी भाजपा के लिए मुकाबला आसान नहीं है। यहाँ पर भी कांग्रेस की तरफ से ओला परिवार में से किसी को टिकट दिए जाने की चर्चा है। हालांकि कांग्रेस के लिए भी रास्ता आसान नहीं है। अशोक गहलोत के गुट के दो लोगों के द्वारा टिकट मांगा जा रहा है। यदि उनको टिकट नहीं मिलता है तो ये बात सही है कि सचिन पायलट के कैंप को कमजोर करने के लिए अशोक गहलोत के द्वारा अपने उम्मीदवार उतारे जाएंगे और उनके उम्मीदवार उतरेंगे तो इससे कांग्रेस पार्टी को निश्चित रूप से नुकसान होगा। लेकिन दूसरी तरफ यदि भाजपा के भी राजेंद्र भामू के सामने बबलू चौधरी चुनाव लड़ते हैं तो बीजेपी के लिए भी राहें आसान नहीं है। लगभग इसी तरह की स्थिति अलवर के रामगढ़ की है, जहां पर भाजपा के ही जय आहूजा के द्वारा लगभग बगावत कर दी गई है। उन्होंने बहुत स्पष्ट किया है कि पहले भारतीय जनता पार्टी के झंडे जला चुके हैं, भाजपा के नेताओं के पोस्टर फाड़ चुके हैं, पोस्टर जला चुके हैं, भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं। ऐसे में उनको टिकट दिया जाना काफी दुखदाई है और ऐसे में जय आहूजा के द्वारा लगभग बगावत की गई है। अब देखना ये होगा कि भाजपा के द्वारा जय आहूजा को बिठाया जाता है, मनाया जाता है या नहीं मनाया जाता है। यदि जय आहूजा को नहीं मनाया जाता है तो ये तय है कि भाजपा के लिए यहाँ राहें काफी कठिन है। आज की तारीख में कांग्रेस पार्टी के लिए रामगढ़, दौसा, और देवली उनियारा तीन सीट ऐसी है जहां पर वो जीत सकती है। लेकिन दौसा में क्योंकि किरोड़ी लाल मीणा के परिवार की इज्जत दांव पर है, ऐसे में यहां पर किरोड़ी लाल मीणा और भाजपा पूरी तरह से एकजुट होकर चुनाव लड़कर चुनाव जीतने का प्रयास करेंगे। झुंझुनू में अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं है। कांग्रेस का उम्मीदवार जब सामने आएगा उसके बाद में पता चलेगा कि जीत होगी या हार होगी। खींवसर में सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के बीच में टक्कर है। सलमपुर और दूसरी चौरासी सीट, यहां पर भी सीधे तौर पर भाजपा और भारतीय आदिवासी पार्टी के बीच में टक्कर रहेगी।